खबर रिवा से हैं जहां टमस नदी में नाव पलटने से डूबे तीन यूबकों के सबों की तलास की जा रही है एक यूबक का सब बरामत हो गया है घटना की जानकारी मिलती ही जीरा कलेक्टर मरोच पुस्प और पुलिस अधिक चक नमनीद भसीन भी मौके का पहुच कर जाय जा लिया था कलेक्टर मरोच पुस्पन नदी में लापता यूबकों के परिजनों पर संबेदना ब्यक्त करते हुए 4-4 लाग की आर्थिक मदद की घोशना की है आपको बता दे के रिष्चेदारी में जाते समय पांच यूबक नाव में सवार थी अचानक नाव अनियंत्रित हुई और पलट गई थी जिसमें दो यूबक तैर कर अपमी जान बचा लिया लेकिन तीन यूबकों के लापता होने की ख़वर मिली थी जिसमें एक यूबक का सब तलासा जा चुका है जबकि दो अनिकी तलास जारी है आईए आपको सुनाते हैं कलेक्टर ने क्या कहा जो दुखत घतना नाव पलटने की हुई थी उसमें सर्चिंग का काम लगातार चल रहा है कल हम और स्पी साहब भी गए थे और हम लोगोंने मौके पर उसको मॉनिटर भी किया था लोकल जो टीम थी वो ततकाल पहुच गई थी और जो रिवा से टीम जानी थी वो भी रात में पहुच गई थी वहाँ पर सभी अधिकारियों ने कैम्प किया हुआ है एक बोडी आज शुबह मिल गई है और हम लोग लगातार कोशिस कर रहे हैं कि बाकी दो बोडी भी ततकाल प्राप्त हो जाए छेतर में इसके लिए मुनादी भी कराई जा रही है और हर तरफ से सुचना संकलन का कारी किया जा रहा है जबलपूर से डीप डाइवर्स की टीम रिवा पहुच गई है और अब गटना अस्थल के लिए रवाना हो गई है रिवा नगरपालिका से भी बड़ा जाल रवना किया गया है जो वहाँ पर जो बोडी को ढूंडने के काम में मदद करेगा तीनों के लिए केस तयार कर लिए गये हैं और उसमें 4-4 लाख रुपे की राशी का भुकतान तक्ताल किया जाएगा जो पहली बड़ी है उसकी पी-एम कराकर और उस राशी का भुकतान आज करने के दे दिये गए हैं और हम लोग उमीद करते हैं कि जल्द ही बाकी सर्चिंग का काम पूरा हो जाएगा यह दुखद है और हम लोग पूरी संबेदना के साथ जो परिवार है उनके साथ है परहर संबह शाहयता करने के लिए खृत संकल्पित हैं उस जगह पे जो भी आवश्यक सेवाएं होगी वो शासन के द्वरा दी जाएगा राजवाटिका विवागर राजवाटिका विवागर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन्दिन पार्टी, जन्मासा सहित आन्यकारिक्रमों के लिए विवागर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मद्ध वाटानुकूलित राजवाटिका मेरजगार्डिन के साथ हमारा पता है राजवाटिका मेरजगार्डिन, नैशनल हाइवे, जूला मोर, भुंटहा, रिवा अधित चानकारी के लिए संपत करें 98270-04251